आपके अपने यूटीब चैनल नेट बार पाई जोद करेवाल में आज की वीडियो का हमारा टॉपिक आपने टाइडल और थम्नेल देखी लिया होगा ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है आप में से कई सब्सक्राइबर्स ने पूछा था कि अगर हमने बिगिनर्स लेवल के लिए बेजिक नेल आट की कित बनाए है तो हमें क्या-क्या प्रॉडक्स लगेंगे तो आज की इस वीडियो में आपके लिए छोटी सी वीडियो बनाऊंगी ज्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी तो एंड तक देखना बिना स्किप किये देखना लाइक जरूर कर देना अगे शेर कर देना और कमेंट करके जरूर बताना कि आपको मेरी वीडियो लगी या नहीं लगी तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग जो मारा नेलाट किट है आप लोग शुरू करते हो, शुरू में आपको प्रॉडक्स जो चाहिए, उनकी लिस्ट में आपको आज बताने वाली हूँ, तो कापी पैन जुरूर ले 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 ना, नोटबुक एन पैन, पंजाबी में बोल दिया, कापी पैन ले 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 ना, बाकी हिंदी में बता देती हो कि नोटबुक और पैन ले लो, और जो है आपका, हाजी, नोटबुक और पैन रख लो अपने पास, सबसे पहले तो आपको जुरूरत पड़ेगी, सबसे पहले आपका नेल प्रेप के प्रॉडक्स आ जाएंगे, जिनमें आपका डिहाइडरेटर, प्राइमर, बेस कोट, ये सब आजाएगा, जो आपके नेल प्रैप की प्रॉडक्स है, सबसे पहले आपका आएगा, क्युटिकल सॉफ्टनर, ठीक है जि, क्युटिकल सॉफ्टनर आपका यूज किया जाता है, क्युटिकल एडिया को सॉफ्ट करने के लिए, तांकि उसको पुष एंड रिमूफ करने में आपको असानी हो optional है नहीं भी लेना चाहो तो भी सोके लेकिन अगर ले लोगे तो आपके client को थोड़ा सा royal feel आएगा कि हाँ भी ये बंदा जो है इसको मेरी परवा है कि मुझे दर्द ना हो ठीक है cuticle softener, dehydrator primer, base coat ये है आपका nail prep का product इसके बिना आपके आजाएंगे buffers, hard buffer soft buffer, block buffer आपको लेना पड़ेगा note करते जाएए ठीक है बाद में comments में मुझे ये नहीं चाहिए कि madam आपने ये बोला था मुझे समझनी है तो note कर लेना भी अच्छे से ठीक है nail prep के product आपके हो गए है उसके बाद आपकी आजाएंगी gel polishes gel polishes आप कितने colors की लेना चाहूँ जरूरी नहीं है कि आपने पूरा 6000-7000 वाला boxy लेना है ठीक है ना मैंने जब kit ली थी ना मैंने बहुत कम colors लिये थे जो running colors थे वो लिये थे और जो color मैं mix and match करके बना सकूँ मैंने बो लिये थे black, white, golden, silver, red, pink, blue, green जो आपको लगता है कि मेरे नील आट में भी काम आएंगे और मैं इनको mix and match करके dark and light का combination लो ताकि अगर आपको medium color बनाना पड़ जाए तो आप एक dark और एक light उठाके medium सा shade बना पाओ baby pink और आप थोड़ा सा जो है red ले लो थोड़ा सा या फिर आप baby pink और magenta color को mix करके fuchsia pink बना सकते हो इस तरीके से आप लोग कई colors हैं ऐसे आप sky blue and purple को mix करके आप lavender color बना सकते हो कई colors हैं white and black को mix करके आप gray बना सकते हो बहुत colors हैं ऐसे जो आप dark and light के combination से बना सकते हो तो ये आपके आगए gel polishes वो आप अपने according ले लेंगे तो उसके बाद आपका आजाएगा top coat top coat आप shiny and matte दोनों लोगे क्योंकि अगर आपके client को matte nails चाहिए और आपके पास shiny top coat है तो भी नहीं चलेगा और अगर आपके पास matte top coat है client को shiny चाहिए तो भी नहीं चलेगा matte and top shiny दोनों top coat आप ले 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 ना ठीक है जी उसके बाद आपका आजाएगा nail lamp nail lamp आप लोगे LED वाला cure करने के लिए क्योंकि nail lamp के बिना आपकी gel polish dry नहीं होगी ठीक है उसके बाद आपका आजाएगा acetone white acetone का dispenser pump bottle होती है वो आपकी लगेगी ठीक है friends nail art brushes हो गए आपके dotting tools हो गए glitter, miler, stones जो भी आप basic में रखना चाहों क्योंकि glitter miler तो आपको basic में रखना ही पड़ेगा chrome powder अगर आप रखना चाहों तो रख सकते हों नहीं तो आपकी मर्दिया spider gels आजाएंगी आपकी तो art के लिए आपको इतना product रखना ज़रूरी है ठीक है ना friends उसके इलावा अगर आपने extension का start करना है ज़रूरी नहीं है कि आपने बड़े brand का product लेना है आप beginner level से start करो IBD एक अच्छा brand है मैं खुद अभी तक में IBD का product यूज करती हूँ IBD के आप लोग gels या acrylics आप ले सकते हो monomers, acrylics अब अगर आपको extension start करना है ठीक है? अगर आप gel extension करना चाहो कम budget में करना चाहो तो आप gel कर लो gel या acrylic दोनों में से एक कर लो या फिर आप दोनों करना चाहो तो आपको मैंने एक list दी गई है friends मैंने पहले आपको एक video अपलोड कर रखी है अगर आप पूरा product लेना चाहो तो आप वहाँ से ले सकते हो अगर आपको practice के लिए चाहिए तो आपको एकना nail plates आती है 20 rupees की आती है ऐसे circle वाली होती है उसके उपर nails बने होती है अब वो आपको लगेगी 5-6 plates आप वो ले लेना ठीक है जी बाकी फिलाल तो यही है बाकी आपको buffers चाहिए tip cutter चाहिए अगर आप extension का कर रही हो तो अगर beginner level के लिए है art सीखना है तो आपको gel, polish, top coat, lamp उसके बाद तो full kit की तो video already आपकी मैंने डाली रखी है ठीक है friends अगर आपको कुछ और पूछना है तो आप मुझे comments में लिख देना मैं कोशिश करूँगी, मैं यही कोशिश रहती है कि मैं आपके लिए videos लाती रहें time to time videos आपके आती रहेंगी तो आज की वीडियो में इतना influence मैंने बता दिया है आपको की basic products आपके क्या क्या लगेंगे अगर आपको nails का शुरू करना है तो वीडियो को like जरूर कर देना आगे share कर देना और sir देखिये कैसे देख रहे है पीचे से sir को ऐसे लग रहे है कि तर्मजर नहीं आ रहे है जालो जी सश्कार नमस्ते जादा सारे ठीकों में वोप तुसी सारे बदी हमों चलो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नई वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखना जब तक हम खाना खाले है अभी गुडबाई टेक केर मिलते हैं एक नई वीडियो में